अगर मैं आपसे पूछूं कि इस दुनिया की सबसे खुबसूरत जगा कौन सी है तो आपके मन में जम्मू और कश्मीर, स्विजर लेंड या कोई और ब्यूटिफुल सी जगा आईगी पर अगर मैं आपसे पूछूं कि इस दुनिया की सबसे रहस्यमाई जगा कौन सी है तो प्रिन कलाकृतियों के साथ साथ ये कई रहस्यों को भी पीछे छोड़ गए एलियन्स का होना पिरामिड का आस्मान के तारों से एलाइन्मेंट पिरामिड के अंदर एक नैचुरल ऐसी होना जो की टेंप्रेचर को 20 डिगरी रखती है ये सब ऐसी चीजें हैं जो आज भी वै में भी बात हो रही ही क्या इन स्ट्रक्शर को अकेले ही लोगों ने बनाया है यह फिर पिरामिड ईजप्ट के पिरामिड यह मास्टर्पीस और यह दुनिया के सबसे फेमस जगाहों मेंसे एक है पहरत सालों से स्टेड़ी किया जा रहा है हर टेक्न लोजी से इसे समझने की कोशिश की जारी है पर आज तक इसकी किसी नहीं कर पाया इन्होंने एकच को 910 कैसे लाया और इन्होंने किस तरह का कॉंग्रेट का इस्तमाल किया और यह थने perfectly aligned कैसे हैं बिना मशीन और टेकनोलोजी के ऐसी structures बनाना तो scientifically impossible है सिर्फ एक पिरामिड के अंदर ही 23 लाख limestone के blocks का इस्तमाल किया गया है इन पत्थरों को एक जगा से दूसरे जगा move करना ही इतना मुश्किल है तो इसे एकदम perfect position पर लाना तो दूर की बात है पर इन्होंने इन दोनों चीजों को किया पिरामिड का एक एक ब्लॉक जो देख रहे हो इनका वजन 2700 किलो से लेकर सत्तर हजार किलो तक है आज कलके जो modern cranes होते हैं जो बड़े-बड़े apartments को बनाने में काम आता है वह usually 20,000 किलो से ज़्यादा लिफ्ट नहीं कर पाते हैं तो जब आज के समय में 20,000 किलो वजन उठाना इतना मुश्किल है तो वह आज से 4000 साल पहले आखिरिये सब कैसे कर लिए 4000 साल पहले वह 70,000 किलो को कैसे ट्रांस्पोर्ट किया होंगे बिना एडवांस्ट मशिनरी के इसका एक जवाब है जो आप में सजातर लोगों को यकीन नहीं होगा और वो है एलियन्स पिरमिट से जुड़ी एक थियोरी है जिसे ओरायन कोरिलेशन थियोरी कहते हैं अगर आप रात के समय पिरमिट को देखोगे तो आपको दिखेगा कि वह एक्चुली में आसमान के इस इस इंपॉसिबल सी चीज़ को देखकर बहुत सारे यह मानते हैं कि पहले के समय में एलियन्स धर्ती पर आये थे और अपने साथ आडवांस्ट टेकनोलोजी लाये थे और इन्ही की हेल्प से इस इंपॉसिबल सी पिरमिड को इन्होंने बनाया और यह एलियन्स इन्ही तारों से आये थे पिरमिड को aliens ने बनाया या इनसान ने ये बात तो कोई ने जानता पर एक बात तो sure है कि pyramids और दूर तारों की दुनिया का आपस में कुछ न कुछ connection जरूर है कुछ theorists ये कहते हैं जो कि मैंने आपको अभी बताया कि ये aliens उन्हीं तीन तारों में रहते थे और ये पिरमिड लोगों ने इनके साथ अपने connection को दिखाने के लिए बनाया था तभी रात के समय ऐसी perfect alignment होती है tunnels in pyramids pyramids हर angle से रहस्यों से भरी हुई है और इनके अंदर के tunnels उनमें से सबसे बड़ा रहस्य है pyramids में जगा जगा पर tunnels बने हुए है और पहले लोग common sense का use करके ये सूचते थे कि ये ventilation के लिए बनाया गया होगा ताकि अंदर हवा घुश सके पर इस बात को dismiss कर दिया गया गलत साबित कर दिया गया जब एक robot इसके अंदर भेजा गया robots ने camera से ये देखा कि ये तो असल में बंद है और हर tunnel के अंत में एक बंद दरवाजा जैसा कुछ बना हुआ है तो ये आखिर ventilation के लिए कैसे बन सकता है पिरामिड के अगर सारे chambers की बात करें तो इसके अंदर total तीन discovered chambers है ये जो आप देख रहे हो ये है base chamber और ये है quins chamber और सबसे उपर है kings chamber अगर आप उपर वाले इस रास्ते से एंटर करोगे तब आप अंदर ही अंदर इन तीनों को explore क chambers अगोगे और अगर नीचे right वाले इस पार्ट से इंटर करोगे तब भी आप तीनों को access कर पाओगे पर fact ये है कि आज तक इन्हें कोई ठीक से explore नहीं कर पाया ध्यान दीजिएगा मैंने कहा discovered chambers मतलब इसके अंदर और कितने chambers होंगे ये कोई भी नहीं जानता और ये भी मा उनकी आत्मा उनकी सोल आस्मान के इन तारों की तरफ जाएगा इसे पिरमिड का star shaft theory भी कहते हैं जब इस quince chamber के अंदर remote control camera को भेजा गया तब ये देखने मिला एक बंद stone जिसके ओपर metal pin लगा हुआ था इसे ऐसा बनाया गया था मानों ये लोग नहीं चाहते हों कि कोई इ इसके discovery के बाद ऐसी बहुत सारी theories सामने आई जो ये कहती है कि इसके अंदर और एक undiscovered chamber मौजूद है पर एक नए advanced tool के जरिये इस बंद दरवाजे को drill करके इसके अंदर एक छोटा सा camera को भेजा गया तो इस camera ने इस photo को खीचा और इसके अंदर जाने के पहले ही वह camera एक र जालाओ नहीं की इस pyramid को explore करने के लिए पर possibility अभी भी है किसके अंदर और भी ऐसे कई tunnels हैं जो अभी तक discover नहीं किये गए वह pyramids क्यों बनाया गया है कोई explanation ना होने के चलते आज तक तो यही माना गया है कि यह pyramids उस समय के राजा और रानियों के कबर के परपस के लिए बना तो यह कहते हैं कि उस समय के राजा रानियों के शरीर को mummification के process के जरीए body को mummy बना कर उसे cover में रखा जाता था मरे हुए body को lining नाम के एक fabric में बांध कर cover में रख दिया जाता था पर अजीब बात यह है कि अगर आप पूछो कि आज तक कितने bodies कितने mummy pyramid में मिले हैं तो इसक इतना explore हो चुका है उसकी बात करें तो सारे tombs बिल्कुल खाली थे और उसके ऊपर कोई text भी ने लिखा हुआ था जो कि generally उस समय के बाकी जगह पर tombs पर लिखा जाता था queen's chamber में ना queen का mummy पाया गया और king's chamber में ना king का mummy पाया गया तो इस सब को देखकर theorists ये conclusion निकालते हैं कि pyramid शायद इसके लिए नहीं बनाया गया था में भी ये किसी और कारण के लिए बनाया गया होगा और इसी सब के चलते जातर विचारक ये मानते हैं कि ये किसी alien के वज़ा और उनके purpose के लिए बनाया गया था और शायद ये एक तरह का power plant था pyramid इतने perfect कैसे हैं कि आपको पता है कि इस पूरी दुनिया की map को अगर आप लो और अगर center का पता लगाओ तो center कौन सा होगा amazingly इस पूरी धरती का geographical center वही जगा है जहां पर ये pyramids हैं हाश योर ये complete coincidence यानि इकतफाग भी हो सकता है पर ये मत भूलिए कि ये pyramids उस समय पनाय गये थे जब इंसानों को धरती के बारे में कुछ नहीं पता था उस समय तो ये भी discovery नहीं हुई थी कि धरती गोल है जैसा कि आपको पता ही होगा पहले के लोग ये मानते थें कि अर्थ फ्लैट है तब उस समय ये लोग आखिर अर्थ के center को कैसे ढूंड लिए और एक चुका देने वाली बात ये है कि इस pyramid का एक पार्ट एकदम North Pole के alignment में अगर इसके center से एक arrow निकाले तो वो सिधा North Pole पर जाके मिले बस कुछ kilometer का सिर्फ थोड़ा सा ही फर्क है पर आपको ये जान के हरानी होगी कि आज से 4000 साल पहले लैंड मास जो था उसकी position actually थोड़ी सी change हो गई है और tectonic plates हिल गए है इसलिए जो थोड़ी सी फर्क है वो भी सालों के धरती की structure बदलने के चलते हुई है जो की naturally होते रहत नहीं तो उस समय 4000 साल पहले यह perfectly aligned था नौर्थ पॉल के तरफ pyramid stones आपको क्या पता है कि जिन पत्थरों से pyramid बनाया गया था वो किसी आम पत्थर से लाखों गुना ज्यादा मजबूत है और scientists इस पत्थर को बहुत analyze किये हैं और क्या आपको यकीन होगा कि scientists को आज तक नहीं पता चला कि exactly यह है क्या यह limestone की तरह है पर limestone है नहीं scientists ऐसे पत्थर धरती पर और कहीं भी नहीं पाए pyramid construction technology pyramid की construction की और सबसे अजीब बात यह है कि इन्हें बनाते समय ball and socket construction type का इस्तमाल किया गया था ball and socket एक ऐसा method है जो की heat expansion झेल सकता है यानि गर्मी के चलते जब पत्थर थोड़ा बड़ा हो जाता है उसे भी यह झेल लेता है और यह ball and socket construction type actually में earthquake यानि भुकंप को भी झेल सकता है सोचिए shockproof technology वो भी 4000 साल पहले natural air conditioner inside pyramid Egyptian desert जो है जो की pyramid के करीब है वो बहुत ही जादा गर्म इलाका है और गर्म हवाएं वहाँ चलती रहती है पर इन सब के बावजूद भी उस समय pyramid को ऐसे बनाया गया था एक ऐसे रहस्समय तरीके से बनाया गया था कि चाहें बाहर की temperature कितनी भी हो pyramid की अंदर की temperature constantly 20 degree Celsius रहती है जो की धरती की सबसे comfortable और average temperature है इसे आप 4000 साल पहले की natural AC यानी air conditioner भी कह सकते हो तो क्या ये सब facts, natural AC, earthquake resistant buildings, Orion star alignment, north pole direction without compass क्या ये सब महज एक्तफाक है या फिर सच में इसके पीछे किसी intelligent प्राणियों का हाथ है जिने इतना knowledge था इस दुनिया के बारे में जितना हमें आज भी नहीं है theorists का ये मानना है कि ये knowledge उन Egyptian लोगों को aliens नहीं दिया था एजिप्ट में जितने भी घूमने वाली जगाएं हैं उन सब में आपको ऐसे ऐसे drawings मिलेंगे इस drawing के अंदर आपको कुछ दिख रहा है जी हां ऐसा लग रहा है कि ये कोई aeroplane का drawing है और कई जगाहों पर तो literally ऐसे ऐसे carvings बने हुए हैं जिसमें आपको ऐसे creatures देखने को मिलते हैं जिनकी बड़ी आँखे हैं बड़े सर हैं और height छोटी हैं बिलकुल एक modern alien depiction की तरह इस carving को देखो इसे देखकर आपको किसी की याद आती है ये actually एक modern alien spaceship की depiction है इसलिए कुछ लोग ये भी मानते हैं कि इन pyramids को solely अकेले ही aliens नहीं बनाया था और इसमें इंसान का कोई हाथ नहीं था ये theory कितनी सच है इसका अंदाजा तो accurately कोई नहीं लगा सकता पिरमिड और तारों का जो सिंग की बात की हमने उसको और गहराई से देखें तो ये पता चलता है कि बिना aerial view के यानि बिना ऊपर से ऐसी perfectly aligned structures नहीं बनाया जा सकता सिर्फ उपर से aerial view की help से इसकी position को consider किया जा सकता था और 4000 साल पहले तो drone और helicopters भी नहीं थे तो आखिर ये जमीन पर बैठ कर ही align कैसे कर लिये सिर्फ दूसरे planets के प्राणी ही ये सब कर सकते थे सिर्फ aliens ही aerial view पता कर सकते थे उपर से अपने spaceship की help से amazing sun alignment of pyramids हर साल 21 जून को summer solstice होता है यानि सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटा रात वाला डे इस दिन अगर आप शाम को great pyramid को view करोगे तो वो कुछ ऐसा दिखेएगा pyramid के ठीक center में उस शेर के ठीक उपर से ऐसा सूरज का view तो ये सब को मध्य नजर रखते हुए इतनी calculations करते हुए आखिर वो लोग कैसे जानते थे एक चीज़ इक्तफाक हो सकता है पर ये structures इतनी सारी इक्तफाक अपने अंदर रखती है कि इसे हम इक्तफाक नहीं कह सकते ये surely बनी बनाई योजना थी तो इसलिए जातर theories ये कहती है कि उस समय दूसरे दुनिया के aliens ही इतने complex calculations कर सकते थे उनके पास ऐसी knowledge और ऐसी tools थी जो आज के आधुनिक science के पास भी नहीं है देंडेरा लाइट एजिप्ट में एक देंडेरा नाम की जगह है वहाँ पर एक temple यानि मंदिर है जिसका नाम है देंडेरा लाइट complex एजिप्ट में रहने वाले लोगों ने इस temple को अपने एक भगवान के लिए बनाया था जिनका नाम था है थोर और ये मंदिर इस complex को पूरी तरह से साफ कर दिया गया और उसके अंदर से बहुत सारे दफन हुए राज सामने आए जब उस ancient room को पूरी तरह से clean कर दिया गया तब scientist को ये देखने मिला एक ऐसा art जो की बहुत अलग था और पूरे एजिप्ट में सिर्फ इसी मंदिर के अंदर ऐसा कुछ कला देखने मिला इसे डैंडेरा light कहते हैं दिवार पर ये जो drawing जो Egyptians ने बनाई है ये ये सवाल खड़ा करती है कि Egyptian लोग भला कितने advanced थे इस image को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आपको एक light bulb जैसा कुछ दिखेगा ये मत भूलिएगा कि हम 4000 साल पहले की बात कर रहे इस image को देखकर theorists ये कहते हैं कि ancient Egypt में electricity यानि बिजली exist करता था और 4000 साल पहले इन्हें electricity time travelers यानि समय यातरियों ने या फिर पहले के ancient aliens ने दिया था और theorist का ये कहना है कि ये light bulb वो चीज है जो रात के समय इन्हें pyramid और बाकी structures बनाने में help करती थी एक bulb होती है जिसे crooks tube कह हैते हैं अगर आप इस image पर आज के एक modern crooks tube से compare करोगे तो ये कुछ ऐसा दिखेएगा इस bulb के अंदर जो filament है उसे Egyptians ने एक साप से दर्शाया है और इसके end में इस जगह एक lotus full बना हुआ है जो की एक modern socket को दर्शाता है जो की असली bulb में होता है और नीचे एक wire तार आ रही है जो की एक box में लगी हुई है जहां से बिजली आ रही है और ये जो इनसान है ये एक dangerous सा tool लिया हुआ है जो की ये दर्शाता है कि ये bulb आपके लिए जानलेवा हो सकता है अगर आप इसे सही से इस्तमाल नहीं किया गया तो आपको current मार सकता है आपको shock लग सकती है Switzerland में एक mystery park है वहाँ पर बिल्कुल इसी चीज का एक model रखा गया है तो इस photo से आप अंदाजा लगा सकते हो कि उस समय की light bulb वाली बात अगर सही है तो वो कैसी दिखती होगा 4000 साल पहले light bulb, technology और electricity, it's really shocking the great is phoenix, pyramid के बारे में आपने school में जरूर पढ़ा होगा या उसकी photo को एक नाइक बार जरूर देखा होगा तब जातर pyramid के pictures में आप इसको जरूर देखते होंगे इसे the great is phoenix कहते है ये एक ऐसा structure है जिसका चहरा तो इंसान का है पर शरीर इंसान का नहीं है इसी तरह का alien mutant creatures जैसा ये सिर्फ pyramid reason का ही नहीं बलकि पूरे Egypt का सबसे रहस्तमई structure है इतने modern research के बाद भी आज तक कोई नहीं जानता कि ये exactly किसलिए बनाया गया था ये इतिहास की सबसे बड़ी statues में से एक है अगर इसकी लंबाई की बात करें तो ये 73.5 मीटर लंबा है और इसकी उपर की height है 20 मीटर और आपको यकीन नहीं होगा कि ये पार्ट पार्ट करके नहीं बनाया गया ये एक ही बड़े limestone के piece को लेकर उसे इस shape में डाला गया है इसलिए इसे दुनिया की सबस दिया गया और तब इस दुनिया के सामने पहली बार इसकी पूरी structure सामने आई ये मानना है कि एक सुंदर सा statue हुआ करता था पर हजारों सालों के अंदर इसमें बहुत changes यानि बदलाओ आ गया है त्योरी के हिसाब से आज से 4000 साल पहले ये कुछ ऐसा दिखता होगा ये ऊप industry तो इसके नीचे अंडर ग्राउंड में है शुरू में ग्राउंड रेडार से ये पता चला किसके अंदर दो कैविटी यानि दो खाली जगा है ये बिल्कुल आजकल की modern शहर की अंडर ग्राउंड सिस्टम जैसा है साल 1995 में जो वरकर इस चीज को रेनोवेट कर रहे थे उ जो की आज तक अंदेखा है आज भी पिरमिट्स को एक्स्प्लोर करना बाकी है और कोई भी फर्दर रिसर्च जैसे ही होगी पिरमिट्स के ऊपर कोई ममी मिलेगा या फिर कोई और रहसमय टनल मिलेगा उसकी अपडेट मैं आपको न्यू वीडियो में जरूर दूंगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना